Good morning friends, terrace gardening में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जब गर्मी का दिन आता है तो जाड़े के जितने पौधे होते हैं और फूल होते हैं, जैसे पीटूनिया है, पेंजी है, ये सब ख़त्म हो चलते हैं। तो इस समय दो तीन किस्म के पौधे बाज़ार में मिलते हैं और सबसे पुराना जो फूल है वो वाइट सीरीज़ के फूल हैं, जिसमें चंपा है, चमेली है, कुमुदनी है, जूही है, तगड़ है। तो इसमें जो बेला होता है, जिसको हम लोग मोगरा भी कहते हैं, इसमें बेसिकली दो फैमिली होती है, एक होती है सिंगल पेटल की, एक होती है मल्टीपल पेटल की। तो ये काफ़ी ज़्यादा ब्लूम करता है गर्मी के दिनों में और इस पर खुशबू बहुत होती है। तो जैसे ही ये सनसेट होने लगता है, ये खिलना चालू कर देगा, कली इसकी बड़ी होने लगेगी और सुबह होते होते खिल जाता है। तो नॉर्मली ये हर घरों में जहाँ पर देवी देवताओं का पूजन होता है, आज नवरात्र का शुभ दिन है, तो ये फूल चढ़ाने में सफ़ेद फूल खुशबूदार ये बाज़ार में बहुत डिमांड में रहता है। इसमें मैनेजमेंट सिस्टम इसका सॉइल का ऐसा है कि इसको खाद की आवश्यकता बिल्कुल नहीं होती। अगर आप इसमें गर्म गोबर की खाद डाल देंगे या वर्मी कंपोस्ट डाल देंगे तो ये सर्वाइव ज़्यादा अच्छे से नहीं करता है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि जब भी ये हम पौधा बाज़ार से ख़रीद के लाएँ, इसको जब रिपोर्ट करें अपने में, तो उसमें यूज्ड खाद होनी चाहिए। और अगर आप खाद डाल भी रहे हैं तो किसी भी स्थिति में 10 से 15 परसेंट से ज़्यादा खाद ना करें और खाद की जो हो वो नीचे की तरफ होनी चाहिए। इसमें पानी की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि वो ये सन में जितना ज़्यादा आप रखेंगे उतना ज़्यादा ही ये खिलेगा और उतना ही ज़्यादा ग्रो करेगा। तो आइए मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ कि ये फूल इसका बेसिकली होता कैसे है। ये आप देखें इस तरफ, ये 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 पौधा लास्ट ईयर का है। ये बरसात के पहले हमने इसको, इसकी जो ये जो ये स्टेम था ये वाला, ये काट करके इसके अंदर गाड़ दिया था। इस, इसी तरीके से मैंने इससे कई सारे पौधे बनाए हैं, आप भी इसको बना सकते हैं। और इसको फरवरी के महीने में पुराने गमले से ट्रांसप्लांट करके नए गमले में लाते हैं। ये एक फैमिली है जो, जो जिसको हम लोग कलकत्ता मोगरा कहते हैं। ये बंच में खिलता है। बाकी आप फूल देखेंगे वो सिंगल खिलेगा, ये बंच में खिलता है और इसका वेस्ट लाइफ काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर आप इसको यहाँ से काट देंगे तो जल्दी गिरेगा नहीं ये। तो मेरा अपना मानना यह है कि अगर आप अपने गार्डन में सभी चीज़ों का करते हैं तो गर्मी में ये एक ऐसा पौधा है जिसको आप अपने यहाँ ज़रूर लगाएं और समय से लगाएं। और ये याद रखें कि ये एक महीने के बाद जब अप्रैल का महीना ख़त्म हो जाएगा तो इसकी किनारे की चारों तरफ से मिट्टी निकाल करके आपको फ्रेश मिट्टी फिर से डालनी होगी, क्योंकि इसकी जो न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट है बहुत ज़्यादा होती है और ये ज़्यादा खाद बर्दाश्त नहीं कर पाता है। तो ये ध्यान रखें। पानी डालने में ये ध्यान रखें कि शाम के वक्त जब ये कली खिलने वाली होती है साढ़े पाँच बजे के आसपास, उस समय पानी डालें और अर्ली मॉर्निंग में पानी डालें सूर्यो, सूर्योदय के पहले छः छः बजे के आसपास। तो क्या होगा कि पूरा आप उससे फ़ायदा क्या होने वाला है कि अगर इसको पानी सही वक्त पे मिलता रहेगा तो फूल जो है वो पौधों के ऊपर काफ़ी देर तक टिका रहेगा। अदरवाइज़ क्या होगा कि दो घंटे के अंदर में फूल नीचे ड्रॉप आउट हो जाएगा। जब ड्रॉप आउट हो जाता है तो मिट्टी में मिल के गंदा हो जाता है। तो आज हम लोगों ने बेले के बारे में बात करी। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।